बिहार के डिप्रिसियम तेजस्वी यादव प्रवतर निदेशा लेयानी के एडी दफ्तर पहुंचे हैं लैंड फोर जॉब इसकेम केस में आज एडी उनसे पूश्टाच करेगी ये घुटाला उस समय का है जब लालू यादव रेल मंत्री थे दावा है कि लालू यादव ने रेल मंत्री रहने के दौरान रेलवे में लोगों को नौकरी देने के बतले उनसे जमी ली थी लालू यादव 2004 से 2009 तक रेल मंत्री थे लैंड फोर जॉब इसकेम 14 साल पुराना केस है इस मामले में इसी साल 18 माई को सीवी आई ने केस दर्च किया था सीवी आई के मताबिक लोगों को पहले रेल वे में ग्रूब डी के पदों पर सब्सिट्यूट के तोर पर भर्ती किया गया और जब उनके परिवार ने जमीन का सौदा किया तब उन्हें रेगुलर कर दिया गया सीवी आई का कहना है कि पटना में लालू यादव के परिवार ने एक पॉइंट पांच लाख वर्ग फीट जमीन पर कफित तोर पर खबजा कर रखा है इन जमीनों का सौदा नखद में हुआ था यानि लालू परिवार ने नखद दे कर इन जमीनों को खरीदा था सीवी आई के मताबिक ये जमीने बेहत कम दामों में बेच दी गई थी सीवी आई ने ये भी पाया कि जोर्नल रेलवे में सक्षिट्यूट की भर्ति का कोई विज्यापन या पब्लिक नोटिस जारी नहीं किया गया था लेकिन जिन परिवारों ने यादव परिवार को अपनी जमीन दी उनके सदस्थों को रेलवे में मुंबई, जबलपूर, कॉलकाता, जैपूर और हाजिपूर में न्युक्ती दी गई ED के मताबिक कुछ उम्मीदवारों के आविद्नों को अप्रूव करने में जल्दबाजी दिखाए गई कुछ आविद्नों को तीन दिनों में ही अप्रूव कर दिया गया पश्चिम मध्य रेलवे और पश्चिम रेलवे ने उम्मीदवारों के आविद्नों को बिना पूरे पते के भी अप्रूव कर दिया और नुक्त भी कर दिया कुल मिराकर लालुयादव एंड फैमली ने कथित तौर पर साथ उमीदवारों को जमीन के बदले नौकरी दी थी इन में से पांच जमीनों की विक्री हुई थी जबकि दो गिफ्ट के तौर पर दे दी गई थी